दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली सल्तनत के कुछ objective परसने जो आपके exam के लिए बहुत जादा महत्तपूर होने वाले हैं तो इसी के साथ स्वागत है दोस्तो आपके अपने चैनल brain booster में चलिए आज की वीडियो हम सुरू करने वाले हैं लेकिन उससे 60 परसन डिसकस करने वाले हैं और ऐसे परसन आज हम आपके सामने लेकर आए हैं जो अक्सर exam में पूछे जाते हैं और कहां कहां exam पूछे गए हैं वो भी इसके सामने लिखा वा है तो आप लोग अपने आपको चेक करिए कितनी तैयारी आपकी चल रही है और यह आप अभी सलटनत का सासन कब प्रारंब हुआ eh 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 प्रश्ण है दिल्ली सल्तनत का सासन का प्रारंब हुआ देखे बारा सो च्छे आपका जो ऑप्सण आज वहेगा ऑप्सण नंबर बी यह मैंने पहले बता दिया आपको ठीक है ऑप्सण नंबर जो बी है बारा सो च्छे में दिल्ली सल्तनत का जो सासन था वो प्रारंब होता बारासोंचे में कुटुबदीन ऐबक्ट दिल्यकिक स्थापना करता है गुलामस्की स्थापना करता है, ठैक है तो प्रष्ण है सिंपलता कि दिल्यकिल सब्सक्राब के द्वारत के साशन कब प्रारंब हुआ, तो 206 कि स्थापना होती है उस समय इसकी जो राजधानी होती है दोस्तों यह महत्तपूर्ण यह आपको पता होना चाहिए यह क्या है जब लाहूर इस्थापना के समय जो राजधानी थी वह है लाहूर थी उसके बाद के जो दिल्ली जो सासक हुए है उनकी जो राजधानी है वो फिर दिल्ली है लेकिन कुटुबदीन एक ऐसा सासक हुआ जिसकी राजधानी कहा पर थी लाहूर में थी चलिए मुंस था जिसने डिल्ली सल्तनत पर राज नहीं किया आपके ऑप्टिन है गुलाम वंस eni कि बाराज्व छे में कुतुबदीन एवक ने बारासोचे पहला क्योंगत हमारा इवा्रासोचे में कुट्वध्दीं एवक ने दिल्ली सल्तनत की इस्थापना की थी तो गुलामवंच का संश्थापक कौन था कुट्वध्द्व गुलाम यसले कहा जेता कुपर जो सिह प्रशन版 का। कुटूबदीन एबक की राजधानी कहां थी अभी हम डिसकस किये कुटूबदीन एबक एक ऐसा सासक था जिसकी जो राजधानी थी वह है लाहूर थी इसकी राजधानी लाहूर थी और बाकि जितने भी सासक हुए उनकी राजधानी दिल्ली थी तो कुटूबदीन एबक की चाहि जो मुर्यत्य हुई थी बारासो सो दस में यह आपका उपस नंबर एक यानिके पोलो जो खेल था इस खेल को खेलते हुए इसकी मुर्त्य हो गई थी । यह घोड़े पर बैठकर एक खेल खेला जाता है और जब यह घोड़े बैटकर खेल रहाता तभी घोड़ी से गिर कर इसकी मृत्ति हो जाती है खेल जाता है कि इसे अच्छी तरीके से याद थी तो इसे उपर की दो उपादिया है यह याद को प्रस्ण नमर साथ देख लेते हैं कुतुबदीन एबक ने सासक बनने के बाद कौन सी उपादी दारण की आपके option है मलिक, सिपे सलहार, सुल्तान या खलीपा पूर्ट देख लीजिए पूर्ट है आपका एक और तीन, दो और चार, एक और दो यानि कि जो मलिक है और जो सिपे सलहार की यहाँ पर जो उपादी किसे माना जाता है यह प्रशन है आपका कि जो दिल्ली सल्तनत है इसका वास्तिविक अत्वा, वास्तिविक संसापक और उधारक किसे माना जाता है आपके option है इल्टुतमीज, एबक, बल्बन या आराम सा तो दिल्ली सल्तनत का जो वास्तिविक संसापक माना जाता है वह संस्थापक यदि पर्थम की बात करें दिल्ली सल्तनत का पर्थम संस्थापक वो था कुतुबदीन एबग लेकिन यदि वास्तिविक की बात आए वास्तिविक संस्थापक कौन था तो वैता कुतुब इल्टुतमिस चलिए next देख लेते हैं इलतु तमिष ने सलतनत की राजधानी के रूप में किसे इस्थापित किया था तो इलतु तमिष की जो राजधानी थी वह थी दिल्ली देखें हमने आपसे पहले भी का जो starting की जो राजधानी थी कुतुबदीन एबक के द्वारा जो बनाई गई थी वह लाहूर थी लेकिन उसके बाद के जो राजा हुए उनमें जो इल्टुतमिस है उसने राजधानी कहां परिवर्तित कर दी दिल्ली और तब से ही राजधानी दिल्ली होने लगी परशन नमबर 10 दिल्ली के पर्थम परभुता संपन इल्टुतमिस को किस उपनाम से जाना जाता है तो जो इल्टुतमिस है इसे गुलामों का गुलाम कहा जाता है इल्टुतमिस का ये उपनाम है गुलामों का गुलाम तो ओप्सन नमबर जो ए है वो बिल्कुल करेक्ट हो ज सुल्टान कौन था तो देखें यहाँ पर जो हमारा उत्तर हो जाएगा आंसर हमारा क्या हो जाएगा डी इल्टु तमिश इल्टु तमिश नहीं नियमित मुद्रा जारी की थी और इसके सासात्मी अपनी जो सामराज्य की जो राज़ानी थी वह दिल्ली को गोसित किया था चलिए नेक्ट देखें किसके सिक्को पर बगदाद के खलीपा का नाम सरुपर्थम अंकित हुआ तो ये आपको बताना है किसके सिक्कों पर बगदाद के खलीपा का नाम अंकित हुआ था, तो ये भी कौन था, इल्टु तमिश, इल्टु तमिश के सिक्कों पर बगदाद के खलीपा का नाम सरूपर था मंकित किया गया था, नेक्स्ट है, इल्टु तमिश ने निमलिखित म करते थे, 40 सरदारों का एक दल था, इसे ही तुरकान ये चहलगा में कहा गया, नेक्स देखें, इल्टु तमिष के सासनकाल में भारत पर किसका आकरमन हुआ, तो चंगेज खान ने आकरमन किया था, इल्टु तमिष के समय, यदि ये प्रश्न बने के चंगेज खान ने आकरम किसके समय पर किया, तो आपका आंसर हो जाएगा, इल्टु तमिष, नेक्स देखें, इल्टु तमिष ने बिहार में अपना पर्थम सुवेदार किसे नियुक्त किया था, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा, उप्सा नमबर D, यानि के मलिक जानी, मलिक जानी को तो पिथु का विद्रो, तुगुरिल का विद्रो, उजबेको का विद्रो, या फिर जाटो का विद्रो, तो आज का जो सही आंसर हो क्या है, पिथु का विद्रो, पिथु का विद्रो, इल्तु तमीज के समय हुआ था, तोस्तो आप चैनलों को सब्सक्राइब जरूर कर ले वीडियो को लाइक जरूर करें और हो सके तो एक कमेंट आप लोग जरूर करें ताकि हमें पता लगता रहें कि आगि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है चलिए प्रश्ण नमबर 17 किस सताबदी में दिल्ली का कुतुब मिनार बनाया गया था तो आपका जो आंसर हो द्वारा निमने लिखित में से कौन सा सिका चलाया जीतल टका रूपया या अदा कूट है आपके एक और दो दो तीन एक दो तीन एक दो तीन चार तो जीतल और टका ये इल्टु तमीश के द्वारा चलाए गये थे तो आपको याद रखना है ओप्सण नमबर क्या हो इन में से किस मंगोल नेता कमांडर ने भारत पर आक्रमन करने के लिए सिंधु नधी पार नहीं की। ठीके कौन साय सा सक था जिसने सिंधु नधी पार नहीं की थी वो बाहर से बाहर ही चला गया था। तो ये था चंगेज खान। तो जो रज्या सुल्तान थी वह है इल्टु तमिस्की बेटी थी रज्या सुल्तान। नासिर उद्दीन महमूद को इस गरंथ को समर्पित किया गया है। प्रशन ये भी बन सकता है कि यहां पर एक किताब है ये भी बन सकता है कि जो तबकात इन नासिरी है यह किस ने लिखिये तो ये भी आपको पता होना चाहिए यह मिन्हाल मिन्हाज उल्ह उस सिराज किये उस तक है तबकात इन नासिरी चलिए नेक्ट देखते हैं प्रशन नम की थी नसिरुद्दीन महमूद के काल में किसके नेतरतु में भारतिय मुसलमानों का एक अलग दल बन गया था आपके उप्सन है इमादुद्दीन रिहान अल्दुतूनिया जलालुद्दीन याकूत या कुबाचा तो इसका जो सही आंसर है उप्सन नंबर यह आपका बिल्क अब पहले प्रस्ण में हमने पढ़ा के द्वारा लोहो एवं रक्त की निति अपनाई गई उसने केंद्रे सेन्ने विवाग दिवाने अर्ज की स्थापना की, ठीक, तो ये option number क्या है, option number C आपका गलत हो जाएगा, चलिए, next देखते हैं, सुल्तान बल्बन के आदेश पर सारवजनिक रूप से कोडे की सजा पाने वाला निमलिकित अमेरिगों में से कौन था, बल्बन कोडों की सजा दी गई थी, देखें दोस्तों ये जो हमने side में दर दिये हैं आप इंज़े समझ सकते हैं कि ये जो प्रस्ण है, ये पहले किसी exam में पूछे जा चुके है, अपनी सक्ति को समयकित करने के बाद बल्बन ने भवे उपादी धारण की थी, तो बल्बन ने जि देवी अधिकार से संपन है, इससे मिलता जुलता सिध्धान्त है, राजा की गरिमा एक दूसरे सिध्धान्त को पर्तिपादित करने वाला पर्थम मुस्लिक सासर कौन था, तो ये था आपका option number जो डी है बिल्कुल correct हो जाएगा, दोस्तों थोड़ा सा जल्दी चलेंगे, वरना वीडियो हमारी लंबी हो जाएगी, ये किसने कहा देगे, प्रशन है कि राजा देवी अधिकार से संपन है, इससे मिलता जुलता सिध्धान्त है, राजा की गरिमा, इस दूसरे सिध्धान्त को पर्तिपादित करने वाला पर्थम मुस्लिम सासर कौन था, तो ये था बल्बन, बल्बन नहीं ये कहा दा कि जो राजा क्या है, देवी अधिकार से संपन होता है, चलिए, नेक्ट देखिए, प्रशन नमबर 32, बल्बन ने भारत में किस फार्शी तयोहार को मनाने की सुरुवात की, तो जो ये जो नोरोज तयोहार है, इसे मनाने की जो बल्बन के द्वारा की गई थी, निम्नलिकित में से कौन सा कतन बल्बन के संबंद में सही नहीं है, उसने नियामत एक उधाई के सिध्धान का परतिपादन किया, उसने इक्तादारी ववस्ता नहीं, ये बिलिकुल परशन आपका इक्तादारी गलत हो जाएगा, ठीक है, इक्तादारी जो व्यवस्था थी वह है बल्बन के द्वारा सुरू नहीं की गई थी, चलिए नेक्ष देखिए, बल्बन ने किस मस्जिद की दिवार पर अपने सिलालेखों में स्वेम को खलीपा का सहायक कहा है, तो ये जो था गड़ मुक्तेश्वर की जो मस्जिद है, ठी गुरिल खा का विद्रो हुआ था, इन में से किस सुल्तान ने तुर्कान ए चहलगामी की सत्ता को तोड़ने और विनास करने में पूर्ण रूप से सबलता हासिल की, तो जो बल्बन था, देखिए, बल्बन ने तुर्कान ए चहलगामी को बिल्कुल खतम कर दिया था, और पहले आपको बताया है, यदि आपको याद है तो आप मुझे फटाबट कमेंट करके बताईए, खिल जी वन्स का संस्थापक कौन है, ठीक है, तो जलालुद्दीन खिल जी, जलालुद्दीन खिल जी को दिल्ली वन्स का संस्थापक माना जाता है, दिल्ली के खिल जी सुल तान थे ये तुर्क लोग थे जलालोद्दीन खिलजी के समय निमलिखित में से किसका विद्रो हुआ था तो सीधी मोला का विद्रो था यह है जलालोद्दीन खिलजी के समय हुआ था किसका विद्रो सीधी मोला का विद्रो प्रशन नमबर 40 जलालोद्दीन खिलजी के सासनका निमलिकित में इसे किसका विद्रो हुआ था तो देखी आपके ओपसिने मलीक चज्जू का एक सब्सक्राइए ने इस एक सेट एक तो चलालूदीन खिल जी के जो सासनकाल में विद्रो मलीक चज्जू का हुआ था यह आपको पता होना चाहिए चलिए नेक्ट देखते हैं अ अल्लावदीन खिल जी के बच्छपन का क्या नाम था तो जो अली गुर्षाव था अल्लावदीन खिल जी को नमीन धर्म की इच्छा रखने के करण किसके विरोध का सामना करणा पड़ा था यानि कि जो अल्लावदीन ने एक नवीन धर्म की इच्छा वेक्त की थी इसके जो उलेमाओं ने इसका विरोध किया था ठीक है तो आपको ये भी जानकारी होनी चाहिए कि जो उलेमा लोग थे उन्होंने अल्लावदीन खिल जी का जो नवीन धर्म था इसकी जो इच्छा उसने वेक्त की थी एक नवीन धर्म होना चाहिए उलेमाओं द्वारा इसका विद्रो किया गया था जब उसने राज़तु प्राप्त किया तो वह सरियत के नियमों एवम आदेसों से पूर्णत है सवतंतर था बढ़नी का यह कथन किस सुल्तान के लिए था तो आपका उप्सन हो जाएगा उप्सन नमबर जो सी है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा प्रशन नमबर चवालिस अलावदीन खिलजी ने निम्नलिखित में से कौन सी उपादी धारण की थी तो जो अलावदीन खिलजी है उसने सिगंदर सानी की उपादी धारण की थी चलिए नेक्ट देखते हैं सेना को वेतन देने की पढ़नाली काविधान किसने बनाया था सेना को दो नगद वेतन दिया जाता था वह है अलावदीन खिलजी के समय से दिया जाता था यह आपको पता होना चीए निकिन नगद वेतन यह प्रशन बहुत बार पूचा गया है कि सेना को नगद वेतन किसन ने दिया था तो ये दिया था अलावदीन खिल जी ने प्रश्च नमबर 46 तेरा सो छे इसवी के बाद अलावदीन खिल जी के समय डिली के सुल्तान तथा मंगलों के बीच सिमा क्या थी ये तेरा सो छे की हम बात कर रहे हैं तो अलावदीन खिल जी के समय डिली के सुल्तान त के रूप में दावा किया देखे परश्वन कि एक बाफ एसूने कि सुल्टान ने जमीन में फसल की नपाई का आजा राजसु के रूप में दावा किया तो यह किया था अल्लावधिन खिल जी ने निकाइम ही, जमीन फ kısmla की नपाई का आधा आपको राजस हमें देना पड़ेगा के बाझार कीमतों को नेंतिर करने के लिए अलदाइम खिल जी के परियास में हों ठीके जो बाजार को नियंतरित है अब प्रस्ण ये बनता है कि बाजार नियंतरित करने का जो खानून था हो किस ने बनाया तो अल्लावदीन खिल जी ने बलाया और इसने कहा कि भाई अखिर ये जो बाजार कीमतों को नियंतरित करने के अल्लावदीन खिल जी के परियास ने क्या किया किर्शी को उन्नत किया केवल सामन्तों को लाप पहुंचाया बहुत सभलता प्राप्त की या सासक को जन्मानस से दूर किया तो इसका जो सही आंसर है बहुत ज्यादा इसमें सभलता उसे प्राप्त हुई थी प्रस्न ये अधिकतर पूछा जाता है कि बाजार नियं संतरनीती लाग ermee को नेकौ कुई मैंत में से डाय वी को प्राप्थ व miraculous अब희 में खुएके जाफर खान टूसक्वा अहीं तोो यह यह अलग्धीन खिल जी के साथ उसके चित्वोर अभ्यानमें को गया था अलावदीन खिलजी के आकरमण के समय देवगिरी का सासक कौन था जो अलावदीन खिलजी ने जब आकरमण किया उस समय देवगिरी का सासक रामचंदर देव था ठीक तो अप्सन नमबर जो एहे विल्कुल क्रेक्ट हो जाएगा रामचंदर देव अलावदीन खिल जी ने मुल्य नियंतर निती किसके लिए लागू की थी यह सेनिको के लिए लागू की थी एक सेकेट चलिए लेक्स टेंग निम्ने लिखित में से किसने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगरी इस्थानांतरित की थी तो मुहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को दिल्ली से देवगरी इस्थानांतरित की थी डेखे, राजधनी कैसे, सबसे पहले कुतुपदीन एबग आता है, ठीक है, कुतुपदीन एबग राजधनी लाहोर है, फिर लाहोर, डेखे, जो राजधनी प्रिवर्टन करता है, अगुश्क है कुछ सबसे पहले। योजनाय चलाई थी और पांचों की पांचों ऐसाफल हो गई थी इस वज़े से इसे ऐसाफलताओ का राजकुमार कहा जाता है देकि इसने क्या एक तुर अपनी राजधानी परिवर्थित की थी दुवाब में करिशने वरद्धी की थी एक खुरासान अभियान इसने किया थ ऐसी ऐसी हैं चार-पांच अभियान थे जो इसने किये थे लेकिन सभी के सभी ऐसाफल हो गए थे इसी वज़े से इसे ऐसाफलताओ का राजकुमार कहा जाता है मुहम्मद मीन तुगलक को रानी पदमीनी का नाम अलावदीन की चितोड़ विज़े से जोड़ा जाता है उनके पती का नाम क्या है जो रानी पदमीनी है उनके जो पती का नाम है वह राणा रतन सी अलावदीन खिलजी ने निमलिखित में से कौन सा कारिये किया था तो बाजार का जो शुधार था य एक सो बीश कोश्चन तक जाएंगे और दिल्ली सल्तनत के जितने भी महत्तपुन परशन है वो लगबा लगबा सभी कवर हो जाएंगे दोस्तों बस हम इतना ही कहेंगे कि आप थोड़ा सामें सपोर्ट करते रहें चैनलों को सब्सक्राइब करने और अपने दोस्तों के पास कम से कम एक दोस्त के पास तो वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें चले दोस्तों धन्यवाद